जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही क्रीमी सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली icecream हम बनाने वाले हैं। आप देख सकते हैं सामने से देखिए कितनी ज़्यादा मुंह में घुल जाने वाली icecream है और सिर्फ पचास रुपये में हमने इसे बनाया। सिर्फ पचास रुपये में ये icecream मैंने बनाई है। weikfield powder से हमने इसे बनाया है। स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की icecream है, काफ़ी क्रीमी सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली icecream बनी है। सिर्फ पचास रुपये में ये icecream बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी icecream है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने ले ली weikfield की packet, ये strawberry फ्लेवर की आप देख सकते हैं। ये पचास रुपया में आई है, सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ में आई है ये। और ये हंड्रेड ग्राम्स की packet है। इसके अंदर एक powder होता है जो फ्लेवर में चेंज होता है। कभी ये चॉकलेट फ्लेवर की भी आती है या आपकी strawberry फ्लेवर में भी आती है, बहुत सारे फ्लेवर्स में आती है, मैंगो फ्लेवर में आती है। और इस तरह से मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ कि इसमें कैसा रहता है। सारा इसमें मेथड भी लिखा हुआ रहता है, आपको टेंशन नहीं है, आप मेथड इससे आप देख सकते हैं। और इस तरह से देखिए मैंने packet को खोल लिया, आप देख सकते हैं कितने सारी powder इसके अंदर। आप देखिए ड्राई powder होता है यहाँ पे, देखिए लिक्विड powder नहीं होता है, यहाँ पे ड्राई powder जैसा होता है ना, एकदम से महीन powder है। देखिए ये सारा जो powder है ना, सारा powder हम इस दूध में डालेंगे। मैंने घर में सिर्फ दूध लिया है या आधा के जी दूध है, आप चाहो तो यहाँ पे चार सौ एम एल दूध भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ लीटर दूध लिया हुआ है या गाढ़ा दूध लिया है, packet का जो दूध आता है ना वो मैंने लिए। ठीक है, अब थोड़ा थोड़ा करके ना इसमें हम डालेंगे। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक बार में हमें सारा नहीं डालना। और अच्छी से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी powder नहीं है ना, बिल्कुल powder नहीं होना चाहिए, सारा powder हमें डाल देना है, अच्छी से सारा powder डालना है। ठीक है, और इस तरह से देखिए मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ऐसा हम इसलिए करें ना कि इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। मैंने नॉर्मल दूध लिया था जिसमें मैंने इसे डाला और मिक्स कर लिया, बिल्कुल भी गर्म दूध नहीं था। अब मैं गैस के पास आ गई हूँ। अब देखिए मैंने गैस में इसे चढ़ा दिया है और इस तरह से मैं कंटिन्यू चला रही हूँ क्योंकि चलाना ज़रूरी है, नहीं तो ये तब में लग जाएगा। अब ये सीजना चालू हो गया है तो इस टाइम पे हम बीच बीच में चलाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और चार मिनट यह हम प्रोसेस करेंगे, चार मिनट इसे हम सिजाएंगे इस तरह से देखिए, ताकि जो भी हमने powder डाला वो अच्छे से पक जाए। सिर्फ चार मिनट। जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये बहुत गाढ़ा हो जाता है, टेंशन की बात नहीं है। अब आप देखिए मैंने कंटेनर लिया है और हमारा जो strawberry फ्लेवर का जो मिक्सचर है वो ठंडा हो चुका है। इसके बाद मैं इस डब्बे में डाल रही हूँ, इस कंटेनर में से मैं डाल दूँगी। ये देखिए ठंडा होने के बाद डालना, याद रहे ठंडा कर ले उसके बाद डालें। ठीक है, अब अच्छी से इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए कितना ये गाढ़ा हो चुका है ना, बस इतने करना था, चार मिनट इसे हमें सिजाना था, फिर इस कंटेनर में डाल देना था। अब इसे मैं दो घंटे के लिए फ्रीजर में रख दूँगी, सिर्फ दो घंटे के लिए फ्रीजर में इसे हम रखेंगे। ये हल्की सी जम जाएगी, उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं, हमारी icecream अच्छे से जम चुकी है। हमें ज़्यादा नहीं जमाना था, बस इसे हल्का जमाना था हमें, सिर्फ दो घंटे के बाद इसे हम निकाल लिया मैंने। अब इस तरह से अच्छे से इसे हम एक बार कर लेंगे, क्योंकि अब ये मिक्सर ग्राइंडर का एक जार लेंगे जिसमें इसे हम डालना है और इसे एक बार फिर से हमें इसे फेंटना है। थर्टी सेकेंड के लिए इसे हम चलाएंगे जार में और आप देखिएगा काफ़ी क्रीमी हो जाएगी icecream, बहुत ज़्यादा क्रीमी और हल्की हो जाएगी। आप देखिएगा, ये देखिए मैंने जार ले लिया, मिक्सर ग्राइंडर का जार ले लिया। आपके पास अगर इलेक्ट्रिक बीटर हो, हैंड बीटर हो तो आप उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैंने चला लिया, थर्टी सेकेंड के लिए चलाया, ज़्यादा नहीं चलाना। और आप देखिए कितनी ज़्यादा यह हमारी क्रीमी हो चुकी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा फ्लफी और क्रीमी हो चुकी है, बहुत ज़्यादा इसमें एयर्स भर चुका है और ये काफ़ी क्रीमी हो गई है। ये देखिए, देख के समझ में आ रहा है ना कि हमारी icecream बहुत अच्छी बनने वाली है। फिर से मैंने कंटेनर लिया और ये सारा जो क्रीम है ना मैं डाल दूँगी इसमें। देखिए, देख के पता चला कि icecream काफ़ी क्रीमी बनने वाली है और बहुत ही अच्छी icecream बन के तैयार हो जाएगी। ये देखिए अच्छे से हम इसे सेट कर लेंगे पहले। अब इस कंटेनर के हम ढक्कन को लगा देंगे। ये देखिए अच्छे से लगा देंगे ताकि आइस क्रिस्टल ना हो। और आठ घंटे के लिए इसे मैंने फ्रीजर में रख दिया था। ये देखिए या ओवरनाइट रख दीजिए। आठ घंटे के बाद आप देखिएगा हमारी icecream बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसे एक बाउल में हम सर्व करेंगे। तो हमारी icecream बनके तैयार है। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ एक packet हमने weikfield की डाली जिससे कितनी क्रीमी सॉफ्ट फ्लफी icecream बनके तैयार हो चुकी है। पचास रुपये में आपको क्या चाहिए, इतनी सारी icecream सिर्फ 50 रुपीज़। ये देखिए मैंने बाउल में इसे डाल दिया। देख के समझ लो ना कितनी ज़्यादा क्रीमी बनी है। अब थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी क्रश मैं ऊपर से डाल दूँगी। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।